सपने में विद्वा दिखाई देना क्या अशुब है अगर आपको सपने में विद्वा दिखाई देती है तो इसका मतलब क्या है इससे आपके जीवन में क्या परभाव पड़ेगा बहुत से लोगों ने बचपन से ही सुना होता है टीवी पर सोसल बीडिया पर धरम गुरूं से सुना होता है कि विद्वा के दर्शन हो गए सपने में विद्वा को देख लिया तो अब तो अब शकुन हो गया है विद्वा मनहूस होती है विद्वा के सपने में दर्शन होना अर्थात, घर में किसी की मिर्त्यू होना, खुद की मिर्त्यू होना, बीमारी आना, अनाप्षना, पहूत सा कच्रा दिमाग में डाला होता है लेकिन सच क्या है? आप जानते हैं, आज आप जान लीजिएगा सपने में अगर आपको विद्वा दिखाई दे रही है, तो इसका मतलब है, आपके जीवन में कुछ कॉनफलिक्ट हैं आप कुछ दिनों से तनाओ से जूज रहे हैं, आपके जीवन में चिंता है, अंग्जाइटी है और वास्तों में विद्वा को आपने कुछ जादा ही यहां एहमियद दे दी है और दूसरा मतलब यह है, सपने में अगर आपको विद्वा दिखती है, तो आपके अंदर विद्वा का डेटा बहुत जादा मन में डाला हुआ है आपके मन में विद्वा से सम्मंदित बहुत सारे डर हैं, खोप हैं, उनसे रिलेटिड नेगटिव बलीब बने हुए हैं, नेगटिव विचार बने हुए हैं धारणा आपकी विद्वा के परती बहुत गलत है ये डेटा जब मन में जाता है, वही सपने में बहार आ जाता है क्योंकि अचेतन मन में कोई भी डेटा सप्रेस नहीं रहता है, वो बहार निकलता है बहार सपने के मध्यम से भी आ जाता है तो आपके जीवन में कहीं कोई ने कोई कनफलिक्ट चल रहा है अंतदवन्द चल रहा है और आप विचारों को या जो अंद विश्वास हैं विद्वा मनुहूस होती है विद्वा बुरी होती है विद्वा ये होती है वो होती है ऐसे डैटा आपने बहुतिरियसली मन में डा इसलिए विद्वा दिखाई देती है और वही याद भी रह जाता है वरना सपने तो चलते ही रहते हैं याद नहीं रहते याद वही सपने रहते हैं जो सीरियसली डैटा अंदर डाला होता है और जो सीरियसली डैटा अंदर नहीं डाला हुआ वो सपने में एकदम से निकल जा आपका जीवन उतल पुतल वाला है आपके जीवन में बहु सारी उलजने हैं और उसी का संकेत है सपने में विद्वा दिखाई देना तो आज से आपको डरने की गवराने की जुरूरत नहीं है आप मुझसे ओनलाइन कभी भी बात कर सकते हैं और अपने डर से मुक्ति पा सकत हैं दिवाली के मौके पर ओनलाइन फीस आधी रह गई है 50% का इसकाउंट है और दिसंबर महीने में साथ दिवसिय भगवत गीता कोर्स शिर्षा हर्याना में भी आप ले सकते हैं